हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। बाल भारती स्कूल से टीचर्स की vacancy आई है, जहां पर graduate, post graduate, B.Ed, NTT, CTET pass candidate apply कर पाएंगे। फ्रेशर भी जो है यहां पर एलिजिबल रहेंगे और जिनके पास अनुभव है वो तो अप्लाई कर ही सकते हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट जो है यहाँ पर आवेदन करें। सैलरी और साथ में एज, क्वालिफिकेशन, ये सभी जो है सीबीएसई नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर फॉलो होंगे और सेंट्रल गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग ही जो है सैलरी आप लोगों को मिलने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन, कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है, ऐसी कौन सी पोस्ट है जहां पर अनुभव चाहिए और ऐसी कौन सी पोस्ट है जहां पर फ्रेशर भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले जो मैं आप लोगों को बता दूं, vacancy PGT, TGT, primary teachers, Montessori teacher, STEM coordinator, performing art, front desk executive की vacancy आई है। ठीक है, टीचर्स की अगर हम बात करें तो पीजीटी में physics, maths, counsellor, political science, history, Hindi, commerce and legal studies की vacancy है। और यहाँ पर जो है बिल्कुल मास्टर डिग्री के साथ में b.ed भी होना जरूरी है और पाँच साल का अनुभव। तो जिनके पास जो है अनुभव है वो ही केवल पीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है टीजीटी टीचर्स के लिए कोई भी अनुभव नहीं चाहिए, ना ही जो है सीटेट यहाँ पर मांगा गया है। Physics, history, English, Hindi subject हैं, लेकिन यहाँ पर मास्टर डिग्री के साथ में b.ed जरूरी है। प्राइमरी टीचर्स के लिए जो है English, maths, Hindi, journalist, social studies and physical science की vacancy है। बैचलर डिग्री प्राइमरी टीचर्स के लिए भी जो है bachelor degree plus B.Ed plus CTET plus five year का एक्सपीरियंस। तो ऐसे कैंडिडेट जिनके पास कोई अनुभव नहीं है तो वो टीजीटी के लिए बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री होनी चाहिए b.ed के साथ में। मॉन्टेसरी टीचर्स के लिए ग्रेजुएशन के साथ में जो है एनटीटी के जो है डिग्री होनी चाहिए। स्टेम कोऑर्डिनेटर के लिए बीई इलेक्ट्रॉनिक्स और साथ में इंटरनेट ऑफ थिंग्स में जो है स्पेशलाइजेशन। परफॉर्मिंग आर्ट, सितार, तबला और म्यूजिक teacher की vacancy है और जिसमें अनुभव अगर नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं और साथ में डिग्री डिप्लोमा जरूरी है। Front desk, front desk executive के लिए ग्रेजुएशन जो है चाहिए और साथ में कंप्यूटर की नॉलेज भी मांगी गई है। vacancy जो है Bal Bharati public school sector 21 Noida GB Nagar यहाँ से आई है। इसके ऊपर ही आप अगर देखेंगे तो आप लोगों को इसके ऊपर application form for teaching staff, ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप लोगों को मिल जाएगा। इसे डाउनलोड करना है, फिल करना है और एड्रेस पर भेज देना है। अगर दूर रहते हैं, किसी अन्य राज्य से जो है आप लोग भेजना चाहते हैं, और अगर पास में रहते हैं तो बाय हैंड स्कूल में जाकर सबमिट करवा सकते हैं। ठीक है, जो कि एडवर्टीजमेंट में लिखा हुआ है।
तो आप जो है यहाँ पर नीचे देखें, age and eligibility as per CBSE norms, salary जो है सेंट्रल गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग ही जो है दी जाएगी। अप्लाई कैसे करना है, principal on prescribed application form available on the school website, school की वेबसाइट पर आप लोगों को मिल जाएगा, जिसे मैं आप लोगों को दोबारा से बता दूँगी कि एप्लीकेशन फॉर्म जो आपको कहाँ मिलेगा। Candidate can start applying 2 Jan 2024, 2 जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं एप्लीकेशन फॉर्म। last date जो है 24 जनवरी है। अगर आप नज़दीक रहते हैं स्कूल के तो साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह बजे तक ऑल वर्किंग डेज में आप लोग सबमिट करा सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म। अब चलिए मेन वेबसाइट पर जो है देखेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म के लिए जो है आप लोगों को कहाँ पर जाना होगा। तो ये जो है स्कूल की मेन वेबसाइट है, बाल भारती पब्लिक स्कूल नोएडा, और स्कूल काफ़ी बड़ा है। यहाँ पर पहले जो है आवास की सुविधा जो है टीचर्स को दी जाती थी, बट नोटिफिकेशन में जो है ऐसा कुछ लिखा नहीं है, तो ये कह, आ, कहा नहीं जा सकता। सैलरी जो है काफ़ी अच्छी दी जाएगी, ये तो कंफर्म है। तो यहाँ पर सबसे नीचे आपको आना है, नीचे जो है आप लोगों को होम के साइड में मिलेगा करियर सेक्शन, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे और ये पेज आपके सामने आएगा। थोड़ा सा आपको नीचे आना है, teacher एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर जो है आप लोग क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपके सामने होगा और नीचे ही जो है आप लोगों को एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, अभी ऐसे कैंडिडेट जो कि स्कूल में जाकर सबमिट करवाएँ और ऐसे कैंडिडेट जो दूर रहते हैं उनको एड्रेस जो है पता होना चाहिए, तभी जो है आप लोग भेज पाएंगे। तो उसके लिए जो है आप लोगों को प्रॉपर एड्रेस जो है लिखना होगा। तो एड्रेस के लिए जो है home career submit contact us, यहाँ कॉन्टैक्ट अस पर जो है आप लोगों को क्लिक करना है और आप लोगों को एड्रेस मिल जाएगा। ये रहा address, Bal Bharati public school Noida, sector 21, Gautam Buddh Nagar, Noida, UP. तो उत्तर प्रदेश की जो है ये vacancy है, टेलीफोन नंबर है, ईमेल भी जो है दिया गया है, मेन वेबसाइट का लिंक लास्ट में दिया है, B B P S Noida dot Bal Bharati dot org. ठीक है, तो और भी जानकारी जो है आप लोगों को स्कूल की मेन वेबसाइट पर आकर देख सकते हैं। स्कूल के बारे में जो है बिल्कुल टेंशन में ना रहें कि ये स्कूल जो है छोटा है या फिर सैलरी जो है वो टाइम पर नहीं दी जाती है, ऐसा यहाँ पर आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी जो है अच्छा स्कूल है और अगर आप लोग गूगल पर देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर ये देखिए, ये जो है उत्तर प्रदेश में है ये Bal Bharati public school sector 21। ठीक है, ये आपका स्कूल है। तो कहीं पर भी आप अप्लाई करते हैं सबसे पहले स्कूल के बारे में जो है जानकारी लें, उसके बाद जो है अप्लाई करें। तो चलिए, जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं, सब्जेक्ट है और जिनके पास कोई अनुभव नहीं है टीजीटी में अप्लाई करें, जिनके पास अनुभव है पीजीटी या फिर PRT, NTT जो टीचर्स हैं उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.